है गारीज सेंगे यह बात। part 3 है और視 वीडियो लेज़ी। अगर हम कंटेंडेर पर बारे के बारे में उसके लगाने से जो अंदर के डिवस हैं उन्के बिहेवि goat में क्या चीज आता है जैसे कि आप me और ते अमा देख सकते हैं यह हमारा आज union तो मैं पहले आपको वो दिखा देती हूं कि क्या हम सीखने वाले हैं, फ्लेक्स रैप लगाने से क्या होगा, ठीक है, देखे फ्रेंड्स यह आप स्क्रीन पर देखिए, तीन डिव्स हैं, जिसमें अलग-अलग जो कंटेंट है वो है, और जैसे ही मैं इसको देखिए, रिस् जो चोटा होते ही, जो औरेंज वाली सेकिंड डिव है, वो भी अड्जस्ट होगी, यह बिल्कुल हमारा रिस्पॉंसिव जो ले आउट है, वो रेडी हो गया है, विदाउट यूजिंग मीडिया क्वेरी, तो यह है पावर हमारी फ्लेक्स बॉक्स की, सो विदाउट वेस ली हुई है, अलग-अलग content की, यह हमारा जो style CSS है, वो है, इसमें कुछ भी अलग से CSS नहीं लिखी हुई है, जिस्ट हमने जो पिछले वीडियो में सीखा था, display flex, वो लगाया हुआ है, जिसकी विज़ से क्या हो रहा है हमारा, जो हमारी divs है, वो साथ साथ आ रही है, ठीक ठीक है, तो अभी देखिए हो क्या रहा है, जैसे हम इसको responsive कर रहे हैं तो यह देखिए, यह हमारी जो divs है, यह responsive तो हो रही है, adjust हो रहा है, बट at the end भी जितना भी छोटी screen हो जाए, यह बिलकुल shrink होती जा रही है, मतलब one by one चाहिए होता है ना, layout वो वला नहीं आ रहा है और एक, मतलब एक width पर क्या होगा ना, इसमें scroll आना शुरू हो जाएगा, जो बिलकुल भी कोई भी अगर UI designer होगा, वो बिलकुल भी ऐसा नहीं चाहेगा, because यह layout ही गलत है, तो इसको सही करने के लिए हमारे पास flex wrap की एक property होती है, friends flex wrap लगाने से पहले आपको क्या करना है, आपको जो आपकी inner divs है ना, जो की हमारी है item, उसमें आपको एक particular width दे दीनी है, जैसे कि मैं यहाँ पर 250 की width ले रही हूँ, ठीक है, 250 width देते ही क्या हुआ, यह जो हमारी 3 divs हैं, वो एक साथ सट गई और extra जो space था, उन्होंने वो release कर दिया है, ठीक है, अगर आप चाहते ह है कि यह जो extra space है, वो ना रहे और यह जो divs है, वो automatically इसको cover कर ले, तो इसमें एक property होती है, friends, वो होती है, flex grow की, आपको flex grow 1 देना है, flex grow 1 देते ही, आपकी जो 3 divs हैं, उन्होंने automatically, जितना भी उनके outer div का area है, वो cover कर लिया है, ठीक है, यह हो गया, अब आते हैं, हमारे main area, जो कि हमारा outer div है, उस पर flex wrap लगाने से, ठीक है, तो flex wrap आपको लगाने क्या करना है, flex, फिर आपको लिखना है wrap, ठीक है, friends, flex wrap की जो by default property होती है, वो होती है no wrap, क्योंकि यह by default property है, तो आपके layout में कोई भी difference नहीं आएगा, बट अगर हम इस no wrap को change करके लिख देते हैं wrap, ठी अब ही इसके layout में कोई change नहीं आ रहा है, आप हम इसको करते हैं responsive, तो देखिए friends, यह responsive करने पर क्या हुआ, यह blue वाला जो था, उसको जैसे ही 250 की width कम पड़ी, ठीक है, तो वो नीची adjust हो गया, और जैसे ही अब यह orange वाले को 250 की width कम होगी, तो वो उसके नीची adjust हो गया है, और ऐसे ही यह जो हमारा responsive layout है, वो ready हो गया है, अभी हमने देखिए, कोई भी जो media query है, वो use ही नहीं की है, ठीक है, अब एक flex wrap देखिए friends, एक तो मैंने आपको बता दिया, default property है no wrap, एक है flex wrap की एक property, जो wrap मैंने अभी आपको बताई, और एक है हमारे पास flex reverse, flex reverse से होता क्या ह यह बिल्कुल opposite काम करती है, wrap के, ठीक है, wrap में हमारे पास क्या हो रहा था, पहले जो सबसे पहले adjust हो रही थी नीचे, main column 3 यह वाली, ठीक है, तो अभी देखते हैं क्या हुआ, तो मैं इसको responsive करती हूँ, और इसको scroll down करती हूँ, ठीक है, तो last में जा रही थी सबसे पहले, column column 3, और उसके बाद आएगी main column 2, adjust हुई और उसके बाद adjust हुआ, यह main column 1, मतलब कि उसका layout है, वो opposite हो गया है, जैसा हमने wrap में दिया था, उसके बिल्कुल opposite हो गया है, ठीक है, तो यह तो हुआ हमारा 3 property, flex wrap की, इसमें एक interesting चीट मैं आपको flex के बारे में बता दूँ, अगर अगर यह चीज़ आपने कभी notice भी नहीं की होगी, बट यह बहुत important है, देखे ध्यान से देखिए, मैंने अपने pink वाला जो first column है हमारा, उसमें मैंने तीन line का content डाला हुआ है, और column 2 में 2 line का content है, और column 3 में 1 line का content है, मैंने यहाँ पर कोई भी इसको height नहीं दी है, बट अपने आप adjust हो गई है, जैसा की bootstrap 4 में हो रहा है, मैं आपको आने वाले अपने वीडियो में bootstrap की series भी बनाऊंगी, bootstrap 4 की series, bootstrap 4 ने फ्रेंड्स, flex को ही adopt किया है, जिसकी वज़ा से उसको यह property मिली है, मतलब हम इसमें अगर अभी तक इससे पहले क्या होता ना, अगर हम flex नहीं use करते थे, तो हम क्या करते थे, अगर ये तीन लाइन है, तो ये इन दोनों की जो height थी, वो अपने आप कम हो जाती थी, क्योंकि content के according height लेता था, बट अभी देखिए, मैं ना इसमें, देखिए, आपको live करके दिखाती हूँ, तब आपको अच्छे से समझ में आ आपकी दो ने भी अपनी जो height है, वो अपने आप adjust कर ली, हमें minimum height देने की कोई ज़रूरत नहीं रही, ये power है हमारे flex box की, ये बहुत अच्छा features आया है हमारे CSS में, आज के लिए इतना ही, I hope आपको ये flex wrap की property है, वो अच्छे से समझ में आई होगी, अगर फिर भी इससे related क कोई issue है, या और कोई issue, कोई अलग आपी query है, आप मुझे comment box में नीचे comment कीचिए, और उसका reply मैं जरूर करूंगी, friends मेरे इस video को अपने friends के साथ like, share और subscribe करना मत भूलिए, मिलते हैं next video में, तब तक के लिए bye bye, take care